नमस्कार दोस्तों, मैं doctor Krishna Chaudhari, cosmetic surgeon, cosmetic laser surgery centre, Prasad chambers, Karve road, Pune 4 यहाँ प्रैक्टिस करता हूँ। दोस्तों, हमारे समाज में कई लोगों को, स्त्री या पुरुष को कान टेढ़े रहते हैं, कान आगे आए हुए रहते हैं, कानों को ज़्यादा बड़ा दोष रहता है। कान जब आगे रहते हैं या एक ही कान बहुत बड़ा और आगे आया हुआ रहता है तो वो पेशेंट कॉन्शियस हो जाता है और मन में नर्वस रहता है कि अपने में कुछ व्याधि है और लोग अपने कान के तरफ ही देख रहे हैं। तो इस डिफेक्ट को हम ठीक तरह से करेक्ट कर सकते हैं, सर्जरी द्वारा करेक्ट कर सकते हैं। फॉरेन कंट्रीज़ में अक्सर बचपन में ही ये किया जाता है, परंतु हमारे समाज में अभी भी उसके बारे में जानकारी कम होने के कारण अवेयरनेस नहीं है। तो कान पीछे लेने के लिए उसका क्या कारण है, आगे हुआ है, ये पहले ढूंढना पड़ता है। अक्सर कान के अंदर जो कॉन्कल कार्टिलेज रहता है, जो फ्रेमवर्क रहता है, उसका नीचे का हिस्सा जो सर से जुड़ा हुआ है वो पार्ट बहुत बड़ा हुआ रहता है, ओवरग्रोथ रहता है और उससे कान पीछे मुड़ के खींचा जाता है। तो ऐसे केस में लोकल एनेस्थीसिया देके, थोड़ा सा सेडेशन देके कान का सामने से ओपन किया जाता है और जो कॉन्कल बाउल है उसकी हाइट कम की जाती है। दूसरी बात, कान के पीछे से स्किन थोड़ी कम की जाती है और सर के स्किन के तरफ वो खींच के स्टिच की जाती है। उससे कान परमानेंटली पीछे चला जाता है और दोनों बाजू के कान एक जैसे दिखते हैं। देखिए वीडियो इस नौजवान का।
इस व्यक्ति का राइट कान देखिए आगे आया हुआ है और साइज में बड़ा है। उसी के साथ साथ लेफ्ट साइड का कान भी आगे आया है, ज़्यादा आगे आया है। दोनों कान अगर पीछे से हम देखते हैं तो लेफ्ट का कान ज़्यादा। इस केस में लोकल एनेस्थीसिया में दोनों कान के अंदर जो कॉन्कल कार्टिलेज रहता है, जो इनमें बहुत बढ़ गया था और बेंट हो गया था, तो उसका कुछ हिस्सा निकाला गया और ऐसे प्रतिशत में निकाला गया कि कान जो आगे चल बसा है वो पीछे आ गया है। उसके साथ साथ कान के पीछे जो पिना है उसकी भी कुछ स्किन कम की गई। ये सारी बातें करने के बाद परिणाम देखिए।
ऑपरेशन के बाद 3 हफ्ते देखिए कान में कितना बदल हो गया है। जो बाहर आए थे सामने से बिल्कुल कान दिखाई नहीं देते, इतने पीछे गए हैं। इसमें ये परिणाम परमानेंट रहने वाले हैं। पीछे से देखिए कान अभी स्कल को चिपक गया है, पीछे हट गया है, सूप जैसा आगे नहीं दिखाई देता। दोनों बाजू के कान देखिए, और इसमें कहीं पे भी टाके नज़र नहीं आते हैं, कहीं पे स्वेलिंग नहीं आती है, कोई डिफॉर्मिटी नहीं आती है। और कान का शेप देखो, दोनों बाजू का एक जैसा हुआ है, राइट साइड लेफ्ट साइड। तो ये परिणाम परमानेंट रहते हैं और टाकों के निशान बिल्कुल दिखते नहीं हैं। धन्यवाद। दोस्तों, आपने वीडियो देखा, अगर आपके मन में कुछ प्रश्न निर्माण होते हैं या अगर आपको कुछ ज़्यादा जानकारी चाहिए तो मुझे अवश्य संपर्क कीजिए 9373504565। उसके साथ साथ आप YouTube को, मेरे चैनल को भेंट दीजिए, वहाँ कई वीडियोस cosmetic surgery के बारे में उपलब्ध है, वो देखिए और आपका अभिप्राय दीजिए। उसके साथ साथ आप मेरे संकेतस्थल को भेंट दीजिए www.cosmeticsurgerypune.com और वहाँ गैलरी में फोटोज़ देखिए बिफोर एंड आफ्टर। उसके साथ साथ कई सारे रिव्यूज़ हैं, वो भी पढ़िए और आपका अभिप्राय वहाँ भी छोड़िए। धन्यवाद दोस्तों।